Hello everyone, welcome to Study IQ. This is Manish Srivastava. जैसा कि आपको पता है रोजाना 11 बजे हम लोग एक सेशन लेकर आते हैं, तो उसी में आज के जो सेशन है वो है आज बघेल डायनेस्टी के ऊपर, बघेल वंश के ऊपर। तो MPPSC का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो सिलेबस अभी चेंज हुआ है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो मेंस के सिलेबस की एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है जिसका नाम क्या है, बघेल वंश है। तो बघेल वंश आपके लिए काफ़ी ज़रूरी वंश है और इसमें अगर देखा जाए तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस इस बार भी आए हुए थे और यहाँ से दोनों ही तरह की चीज़ें बनेंगी आपको, Prelims में भी बनेंगी, मेंस में भी बनेंगी। तो ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी क्रूशियल होने वाला है। तो जितने भी स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़े हुए हैं, वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। और आज जो है हम शुरू करेंगे किसके बारे में सेशन, तो हमारा जो सेशन होगा वो that is about Baghel dynasty या बघेल वंश। बिल्कुल जितने भी लोग जुड़ रहे हैं वेरी गुड मॉर्निंग सभी लोगों के। इसमें हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो किसको देखेंगे हम, सबसे पहले बात करेंगे हम बघेल वंश के बारे में। ये वंश जो है काफी बड़ा वंश रहा है। ये वंश बहुत एक लंबे जो बोला जाए कि समय सीमा में इसको माना जाता है कि ये जो चालू हुआ था तेरहवीं शताब्दी से और भारत की आज़ादी तक ये वंश रहा था। तो एक काफ़ी लंबा बड़ा वंश है, इसमें बहुत सारे राजा हुए हैं, बहुत सारे किंग्स हुए हैं, उनसे बहुत सारी चीज़ें रिलेटेड आती हैं। तो हम ऐसा पढ़ेंगे कि हमारे exam से सारी चीज़ें भी हो जाएं, क्योंकि लगभग अगर हम देखें तेरहवीं शताब्दी से 1236 से 1947 तक कितने राजा महाराजा हुए होंगे, लेकिन हम इस लेक्चर में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको सीख लेंगे आखिरी तक। तो इसको ज़रूर आखिरी तक देखिए तो आपके सारे कॉन्सेप्ट भी इसके ऊपर धीरे धीरे क्रिएट हो जाएंगे। तो हम शुरू करेंगे आज का सेशन, वो किसके बारे में है, बघेल वंश के बारे में है। तो बघेल वंश कहां से आया, किस तरीके से आया, तो इसका सबसे पहले हम स्टार्टिंग जो है वहां से करेंगे। तो देखते हैं इसमें कि क्या चीज होती है किसी भी वंश के साथ, तो उसको शुरू करता हूं मैं। तो सबसे पहले देखिए, देखिए हर वंश के साथ ये तीन घटनाएं जरूर होती हैं। कोई भी जो डायनेस्टी होती है वो तीन तरीके से आगे बढ़ती है। मतलब सबसे पहले क्या होती है, उस वंश की स्थापना होती है, वो वंश स्टैब्लिश होता है। स्टैब्लिश होने के बाद मतलब कोई भी वंश जो है उसको स्थापित किया जाएगा, उसका कोई ना कोई जो है संस्थापक होगा, स्टैब्लिशर होगा, फाउंडर होगा, जो उस वंश को एक नई ऊंचाइयों तक लेकर जाता है। तो हर वंश के अंदर ये जो चीज है हमें देखने मिलती है। तो बघेल वंश के अंदर भी क्या एक चीज पढ़ेंगे हम, जो इनकी स्थापना कैसे हुई, ये किस तरीके से जो है ये इनके पास राजपाट आया, इस चीज को बहुत अच्छे से देखेंगे। इसके बाद जो है इनका एक्सपेंशन और कंसोलिडेशन, जिसको विस्तार या समेकन कहा जाता है, कि इनका कैसे विस्तार हुआ, किस तरीके से ये आगे बढ़े, उसकी भी घटना देखेंगे। और फिर धीरे-धीरे डिसइंटीग्रेट कैसे हो गया, इसका विघटन कैसे हुआ, इसको भी जो है हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो ये सारी चीजें हम लोग जो है लेक्चर में समझेंगे कि किस तरीके से जो बघेल वंश की स्थापना होती है, फिर इसका विस्तार होता है और एक तरीके से पतन होना या विघटन होना किस तरीके से हुआ। तो ये तीनों ही चीजें आपको लेक्चर में समझने आएंगी। तो शुरू करेंगे आज का सेशन।
आ, सतपुड़ा के ऊपर देखो, आ, सतपुड़ा के ऊपर और जो भी टॉपिक्स आप लिख रहे हो उनके ऊपर लेक्चर्स जरूर आएंगे, लेकिन आज का जो लेक्चर है वो बघेल वंश के ऊपर है। तो डोंट वरी, कोई भी चीज़ हम नहीं छोड़ेंगे, जो भी चीज़ पढ़ रहे हैं उसको पढ़ेंगे हम लोग। जो भी आपके सजेशंस आ रहे हैं, टॉपिक्स आ रहे हैं, उनके ऊपर जरूर क्लासेस होंगी। तो डोंट वरी, सतपुड़ा रेंजेस के ऊपर भी मैं सेशन लूंगा। आज जो है बहुत अच्छे से समझ लीजिए बघेल वंश के बारे में, और ये वंश से क्वेश्चंस आए हुए थे और मैं बताऊंगा कहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, किस तरीके से, क्योंकि काफी विशाल वंश है तो इसमें बहुत सारी छोटी-छोटी कहानियां भी जुड़ी हुई हैं, वो भी आप सीखेंगे और इसको अच्छे से याद ही कर लेंगे, इस तरीके से पढ़ेंगे। तो ध्यान से सुनिए हर एक एक पॉइंट, उसके बाद जो है आपको चीजें समझने आएंगी। तो शुरू करते हैं, इस वंश की स्थापना कैसे हुई, ये वंश किस तरीके से पिक्चर में आया, इसका जो है एक तरीके से एग्जिस्टेंस कैसे हुआ, तो उसके बारे में सबसे पहली कहानी है हमारी। तो शुरू करते हैं सबसे पहले जो इसकी कहानी है उसके बारे में। तो आप देखेंगे कि भारत में जब मध्यकालीन इतिहास शुरू हुआ, मध्यकालीन भारत जब आप पढ़ते हैं, मिडिवियल इंडिया पढ़ते हैं, तो उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर सबसे पहला जो टॉपिक आप पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल, त्रिपक्षीय संघर्ष। और त्रिपक्षीय संघर्ष में उस समय भारत के अंदर तीन बड़े-बड़े वंश आपस में लड़ रहे थे, जिनमें कौन-कौन थे? दक्षिण में अगर हम बात करें तो राष्ट्रकूट वंश हुआ करता था। पूर्व के अंदर अगर हम यहां वाले क्षेत्र में बात करें तो एक वंश था जिसका नाम पाल वंश था। इसके अलावा अगर हम ये वाला क्षेत्र जो गुजरात और राजस्थान वाला क्षेत्र था, ये धीरे-धीरे बढ़ गया था गुर्जर प्रतिहार वंश, तो गुर्जर प्रतिहार वंश के बारे में भी देखा जाता है। तो गुर्जर प्रतिहार और राष्ट्रकूट ये क्या कर रहे थे, ये आपस में लड़ रहे थे, और इसी को क्या कहा जाता है, त्रिपक्षीय संघर्ष कहा जाता है। त्रिपक्ष संघर्ष या ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल कहा जाता है इसको। जो ये त्रिपक्षीय संघर्ष था इसमें कौन-कौन से वंश लड़े, तो गुर्जर प्रतिहार लड़े, राष्ट्रकूट लड़े और पाल लड़े। इन तीनों के बीच में ये जो है सारी घटनाएं हुई। लेकिन साथ-साथ क्या था कि एक समय के बाद ये सारे वंश अपने सामंत रखने लगे थे। क्या रखने लगे थे? सामंत रखने लगे थे। तो ये एक मह-, बहुत महत्वपूर्ण घटना है। तो गुर्जर प्रतिहार के भी बहुत सारे सामंत हुए, राष्ट्रकूटों के भी सामंत हुए। जैसे मैंने आपको एक क्लास में परमार वंश पढ़ाया था, तो परमार को हमने वहां पे डिस्कस किया था कि परमार कौन थे। तो परमार जो वंश था वो राष्ट्रकूटों के सामंत थे। अब ये सामंत क्या होता है, फ्यूडल क्या होते हैं, वेसल क्या होते हैं, ये शब्द इस्तेमाल किया जाता है, वेसल, फ्यूडल या सामंत। तो सामंत का अर्थ ये होता है कि एक राजा जो है वो अपना एक छोटा सा राज्य किसी और को संभालने देता है, वहां से पूरा जो टैक्स वसूला जाएगा, कर वसूला जाएगा, वो उसको मिलना चाहिए, लेकिन उस जगह की जिम्मेदारी किसी और को दे दी जाती है और वहां पर जो भी टैक्स वसूला जा रहा है उसी में से अपनी सैलरी भी निकालनी होती है। तो ये सामंती व्यवस्था थी। तो धीरे धीरे जो बड़े बड़े राज्य थे इन्होंने अपने सामंत बनाना शुरू किए। जैसे राष्ट्रकूटों में हमने पढ़ा परमार उनके सामंत थे, वैसे ही गुर्जर प्रतिहार के सामंतों में एक प्रसिद्ध थे जिनका नाम था चंदेल, और एक और प्रसिद्ध हुए जो गुजरात में बसे जिनको कहा जाता है सोलंकी या चालुक्य। ये चालुक्य या सोलंकी किसके जो है सामंत हुआ करते थे? तो आपको याद रखना है किसके हैं, गुर्जर प्रतिहार के सामंत हुआ करते थे। कौन? सोलंकी या चालुक्य। चालुक्य सोलंकी कहा जाता है जो गुजरात के थे। तो ये बात आपको समझने आ रही है। सर क्या राज्यपाल बना दिया जाता था? देखो राज्यपाल नहीं बनाया जाता था, एक तरीके से जैसे कि आप आ, कोई राजा है, अगर उसके पास बहुत बड़ा क्षेत्र है तो उसको क्या करना पड़ेगा, अपनी सारी सीमाओं की रक्षा करनी पड़ेगी, तो अपनी सेना पर पैसा खर्च करना पड़ेगा। और अगर कोई नई भूमि जीती तो वहां पर भी अपनी सेना रखनी पड़ेगी कि कहीं कोई आक्रमण ना कर दे। तो सारे राजाओं ने एक समय पर यह सोचा कि भाई इतना सरदर्द क्यों पाला जाए, जिस जगह को जीत रहे हैं उसी को अपने अंतर्गत कर लेते हैं, उसको अपने अधीन कर लेते हैं, उस पर सारी जिम्मेदारियां थोप देते हैं और साथ साथ उसके निर्णय नहीं रहेंगे, निर्णय हमारे रहेंगे। तो इस व्यवस्था को सामंती व्यवस्था कह दिया जाता था। तो इस तरीके से जो सामंत हुआ करते थे वो हर तरह का निर्णय जो ऊपर से आ रहा है उसको मानेंगे। जैसे कि आज हमारे केंद्र शासित प्रदेश जो हैं वो क्या है, वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो डिसीजन आता है उनको मानना पड़ता है। तो ऐसा ही समझ लीजिए कि सामंती व्यवस्था भी थी कि वो क्षेत्र तो उनके पास है लेकिन वहां पर वो डायरेक्ट रूल नहीं कर रहे हैं, उसकी जगह उन्होंने दूसरी चीजों को मिला के रखा है। नहीं नहीं, आप गलत समझ रहे हैं। देखिए राज्यपाल बनाना एक अलग चीज होती है। राज्यपाल जैसे अशोक का जो आप एग्जाम्पल दे रहे हैं, अशोक बिल्कुल राज्यपाल था, एक गवर्नर था। तो उसमें जो है वहां पर मगध में भी किसकी सेना होगी, मौर्य वंश की सेना होगी, और विदिशा में भी मौर्य वंश की सेना होगी। लेकिन यहां पर हम बात कर रहे हैं कि जैसे कि अगर गुर्जर प्रतिहार की सेना है तो गुर्जर प्रतिहार की सेना अलग रहेगी और जो आपका चंदेल है चंदेलों की सेना अलग रहेगी। लेकिन वो सेना जो है जरूरत पड़ने पर जो गुर्जर प्रतिहार है वो चंदेल की सेना का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोनों को अपनी सेना बनाने दिया जाएगा। यहां पर देखो बस ये है कि अपनी जिम्मेदारी से हटा जा रहा है, जो एक तरीके से अपना एक सबऑर्डिनेट रख दिया जा रहा है, उससे सारे काम कराए जा रहे हैं, उससे अपनी अधीनता स्वीकार कर ली जा रही है। जैसे अंग्रेज करते थे, अंग्रेजों ने क्या किया था, अंग्रेज यही इस तरह का सिस्टम लेकर आए थे। ब्रिटिशर्स का सिस्टम यही था कि वो किसी से, जैसे कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पे साइन कराना या सब्सिडरी सहायक संधि कराना कि भाई सहायक कोई भी राजा जो है अगर उनके साथ संधि कर लेता था तो वहां की पूरी की पूरी जो टैक्स का जो हक है वो अंग्रेजों के पास चला जाता, लेकिन वहां की जो जिम्मेदारी है लोकल चीजें, क्योंकि उनको भाषा तो आती नहीं थी, तो वो सारी जिम्मेदारी लोकल किंग्स के ऊपर दे देते थे। वैसा कुछ तरीके का सिस्टम हुआ करता था, तो याद रखेंगे। तो समझ में आ रहा है आपको, गुर्जर प्रतिहार के ही सामंत कौन हुए हैं? चालुक्य। आज हमारा जो डिस्कशन है वो चालुक्य से शुरू होगा, इसलिए एक बात याद रख लीजिए, गुर्जर प्रतिहार के ही सामंत कौन है? तो चालुक्य हैं, जो गुजरात में सोलंकी भी कहलाते हैं। तो आगे बढ़ते हैं उससे। तो जो सोलंकी हुआ करते थे, इन सोलंकी में एक राजा हुआ करता था। मतलब ये वाला जो गुजरात में जो एक सामंत थे, किसके सामंत थे? तो मैंने आपको बता दिया गुर्जर प्रतिहार के सामंत हुआ करते थे। तो गुर्जर प्रतिहार के सामंत कौन थे? तो गुर्जर प्रतिहार के सामंत हुआ करते थे सोलंकी। सोलंकी या इन्हीं को बोला जाता है चालुक्य। चालुक्य सोलंकी हुआ करते थे। कहां पर? गुजरात में शासन कर रहे थे। तो गुजरात वाला जो क्षेत्र था, यहां पर एक जगह थी जिसका नाम था अनहिलवाड़ा, आज भी है। तो अनहिलवाड़ा के क्षेत्र में कौन सा वंश शासन कर रहा था? सोलंकी, जो किसका एक तरीके से सबऑर्डिनेट या सामंत हुआ करता था? गुर्जर प्रतिहार का। तो गुर्जर प्रतिहार के सामंत हुआ करते थे कौन? तो सोलंकी। ये आपको बात समझ में आ गई। अब इसी में आगे चलकर एक राजा हुआ जिसका नाम था कुमारपाल। क्या नाम है? कुमारपाल। तो कुमारपाल जब राजा बना तो इसने क्या किया, अपने राज्य का, जब कुमारपाल के पास गद्दी आई तो कुमारपाल ने क्या किया, कुमारपाल ने अपना जो छोटा सा राज्य था, ये आज जो वर्तमान में आपको यहां मिलेगा जूनागढ़, तो इस जगह का जो क्षेत्र था उसको उस समय एक छोटी सा परगना या जिला दे दिया था। किसने? कुमारपाल ने अपने मौसी के बेटे को। ये बोला जाता है कि उस समय जो सामंती व्यवस्था होती थी वो ऐसी कोई जान पहचान को दे दी जाती थी। तो पहले गुर्जर प्रतिहार ने किसको सामंत बनाया? सोलंकियों को बनाया। और सोलंकी वंश चालुक्य वंश का ही शासक कुमारपाल ने अपना एक छोटा सा राज्य जो है वो किसको दे दिया? तो कुमारपाल का ही एक जो है सामंत हुआ करता था, जिसको इनके मौसी का भाई, मौसी का बेटा कहा जाता है, अर्णोराज। किसको दे दिया गया था? अर्णोराज को दे दिया गया था। ये समझना है आपको, ध्यान से समझिए, यहां से ही शुरुआत होनी है। तो कुमारपाल कहां का राजा? तो अनहिलवाड़ा का शासक। और अनहिलवाड़ा के शासक ने अपने मौसी के बेटे को अपना सामंत बनाया, जिसका नाम क्या था? अर्णोराज। तो अर्णोराज को एक जगह मिल गई गुजरात के अंतर्गत, और अर्णोराज को जो जगह मिली यहां गुजरात में, उस जगह का नाम क्या था? तो उस जगह का नाम था व्याघ्रपल्ली। उसका नाम था क्या? व्याघ्रपल्ली, या इसको ही बोलते हैं व्याघ्रबाड़ी।
व्याघ्रपल्ली या व्याघ्रबाड़ी किसको मिल गई? अर्णोराज को मिल गई। तो अर्णोराज के पास कौन सी जगह आ जा रही है? तो अर्णोराज के पास एक जगह आ रही है जिसका नाम है व्याघ्रपल्ली या व्याघ्रबाड़ी। किससे मिली? कुमारपाल से मिली। कुमारपाल कौन? तो सोलंकी शासक। वो सोलंकी कहां से आए? तो गुर्जर प्रतिहारों ने इनको अपना सामंत बनाया था, फिर ये खुद अपने सामंत रखने लगे थे। एक समय पे इनकी स्थिति मजबूत हो गई होगी। तो इस तरह की घटना देखने मिलती है। तो ये आपको समझने आ रही होगी कि यहां तक जो है अर्णोराज के पास गुजरात के अंतर्गत ही एक शाखा आ गई है जिसका नाम हमने क्या ले लिया, उसका नाम है व्याघ्रपल्ली या व्याघ्रबाड़ी। अब देखिए संस्कृत का जो शब्द है व्याघ्र, ये संस्कृत का शब्द व्याघ्र जो होता है इसका हिंदी में अर्थ होता है बाघ। तो जो व्याघ्र से जो है अपभ्रंश होते हुए, जैसे कि कोई भी शब्द जो होता है वो धीरे धीरे, जैसे भाषा का जो विकास में आप पढ़ेंगे तो भाषाओं के विकास में अपभ्रंश का बहुत बड़ा रोल होता है। धीरे धीरे भाषाओं के शब्द जो होते हैं वो बदलते जाते हैं। तो व्याघ्र जो है वो हिंदी में बाघ कहलाता था, तो इसलिए व्याघ्रपल्ली का नाम, व्याघ्रबाड़ी का नाम कुछ समय बाद बघेल बाड़ी होने लगा। तो इसका नाम क्या पड़ गया? बघेल बाड़ी, व्याघ्रपल्ली से। तो ये हिंदी का ही शब्द है बाघ जिसको आप कहते हैं। तो किससे पड़ा? व्याघ्र से बाघ नाम हो गया। अब जो बताया जाता है कि जो अर्णोराज थे, अर्णोराज, अर्णोराज के पास कौन सी जगह है? व्याघ्रपल्ली या बघेल बाड़ी पर वो शासन कर रहे थे। तो अर्णोराज के बाद जो शासन, शासक बना उसका नाम था लावण्य प्रसाद। लावण्य प्रसाद शासक बने। जो लावण्य प्रसाद थे उनके पास क्या आ गई? उनके पास गद्दी आई। किसके बाद? अर्णोराज। अर्णोराज आप समझ रहे हैं कौन है? तो अर्णोराज कुमार पाल के ही सामंत थे जिनको कुछ गांव दे दिए गए थे, जिनका नाम व्याघ्रपल्ली या व्याघ्रबाड़ी था, जो इसका अपभ्रंश होकर वो बघेलबाड़ी बना। अब जो लावण्य प्रसाद थे वो किसके बेटे? अर्णोराज के बेटे थे। तो इनका ही जो है नाम एक और पड़ गया, इन्हीं को कहा जाने लगा व्याघ्रदेव। इनका एक नाम क्या पड़ गया? व्याघ्रदेव पड़ गया। तो यहां से जो है हमारी बात शुरू होनी है, व्याघ्रदेव। अब देखिए जो व्याघ्रदेव थे तो ये जो है मेनली, देखिए ध्यान से, आ, क्या डाउट आ रहा है? हम्म, देखिए ध्यान से, यहां पर अर्णोराज के बाद लावण्य प्रसाद बना। लावण्य प्रसाद को का ही एक नाम क्या मिलता है? व्याघ्रदेव मिलता है। व्याघ्रदेव कौन है? तो व्याघ्रदेव आप समझ गए होंगे कि व्याघ्रदेव ही लावण्य प्रसाद है। अब देखिए यहां से इनके पास कौन सा वाला क्षेत्र है? तो इनके पास गुजरात का ये वाला क्षेत्र है। इस वाले गुजरात के क्षेत्र से ये क्या कर रहे हैं? तो शासन कर रहे हैं। ये वाला जो क्षेत्र है इनके पास है। अब जो है बताया जाता है कि व्याघ्रदेव के जो बेटे हैं जिनका नाम था कर्णदेव, अब ये तो थे गुजरात में, लेकिन हमारा जो बघेल वंश है वो तो आपका बघेल जो खंड है, बघेलखंड में ये कैसे आए? बुंदेलखंड और बघेलखंड आज बहुत बड़े क्षेत्र हैं, तो यहां से दो कहानियां जो है शुरू होती है। तो आपको एक बेसिक चीज समझने आ गई कि ये व्याघ्रदेव कहां से आए, और व्याघ्रदेव को क्या कहा जाता है? बघेलों का आदि पुरुष कहा जाता है, बघेल का आदि पुरुष, the first man of Baghel. तो फर्स्ट मैन ऑफ बघेल कौन हो गए? तो आपका जो है व्याघ्रदेव हो गए। तो देखिए बघेल बाड़ी से ही ये वंश का नाम जो है व्याघ्रदेव से बघेल वंश पड़ा। तो बघेल वंश जो है उसके पीछे ये कहानी देखने मिलेगी। तो बघेल वंश जो है नाम कहां से पड़ गया? व्याघ्र से पड़ा है, जो अपभ्रंश है। अब देखिए ध्यान से, अब हमारी जो बात हुई एक सीक्वेंस में, सबसे पहले गुर्जर प्रतिहार से हमने बात करी। गुर्जर प्रतिहार के ही सामंत कौन? तो आपके अनहिलवाड़ा के शासक कुमारपाल, और कुमारपाल ने किसको गद्दी दी? अर्णोराज। अर्णोराज के बेटे लावण्य प्रसाद, जिनका नाम पड़ा व्याघ्रदेव, जिनको बघेलों का क्या कहा जाने लगा? आदि पुरुष कहा जाने लगा, जिनको व्याघ्रदेव यही बघेल वंश के संस्थापक या आदि पुरुष कहे जाएंगे। तो इनका नाम ध्यान से रखेंगे आप। अब देखिए ये कहां पर है? ये गुजरात में है। अब यहां पर दो थ्योरीज चलती हैं कि ये एमपी में कैसे आए। तो बताया जाता है कि जो व्याघ्रदेव थे, इन्हीं के बेटे का नाम क्या है? कर्णदेव है। और कर्णदेव की शादी जो हुई थी, कर्णदेव का विवाह बताया जाता है कि कलचुरियों से हुआ। कलचुरियों ने जो विवाह किया अपनी राजकुमारी का, वो किसके साथ किया? कर्णदेव के साथ किया। और दहेज में इनको कौन सी जगह मिल गई? तो दहेज में इनको मिल गई बघेल वंश की एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है जिसका नाम है बांधवगढ़, जिसका नाम क्या है? बांधवगढ़। यहां पर समझना है ध्यान से। तो बताया जाता है कि एक थ्योरी ऐसी चलती है कि भाई कर्णदेव को दहेज में क्या मिला था? बांधवगढ़ मिला था। बांधवगढ़ एक बहुत अच्छी जगह है, आज भी मध्य प्रदेश के अंदर ये नेशनल पार्क है, बहुत सारी पहाड़ियों से घिरा हुआ है, काफी नेचुरल जो है ब्यूटी है यहाँ पे। तो बांधवगढ़ किसको मिला है? कर्णदेव को। क्या मिल गया? दहेज में मिल गया। किससे मिला? कलचुरियों से मिला। तो कई लोगों का मानना है कि इसी समय क्या हुआ था, दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी और दिल्ली सल्तनत के कारण इनके ऊपर आक्रमण होने लगा था अलाउद्दीन खिलजी का। तो अलाउद्दीन के खिलजी के आक्रमण से बचने के लिए इन्होंने अपनी राजधानी जो है या अपना क्षेत्र कहां से कहां बदल दिया? तो आपका व्याघ्र पल्ली या व्याघ्र बाड़ी से ये किस तरफ आ गए? बांधवगढ़ आ गए। ये एक थ्योरी चलती है।
लेकिन ये थ्योरी जो है थोड़ी सी हमको कम याद रखनी है। ये बस मैंने आपको रेफरेंस के लिए बताया है, क्योंकि MPPSC थोड़ा सा अलग चीज मानता है, क्योंकि इस बार जो उसने क्वेश्चन दे दिया है उस क्वेश्चन के हिसाब से अगर ये थ्योरी पर आप जाएंगे तो आप सीधे-सीधे बघेल वंश की राजधानी बांधवगढ़ बोल देंगे। तो इसलिए जो है थोड़ा सा MPPSC के हिसाब से जो दूसरी थ्योरी है उसको थोड़ा सा हम अच्छे से समझते हैं, तो वो थोड़ा सा ध्यान से देखिए। ये वाली थ्योरी एक है, इसको माना जाता है, कई बुक्स इसको लिखती हैं, लेकिन MPPSC में जो इस बार क्वेश्चन आया उसने थ्योरी को थोड़ा सा बदला है, तो वो ध्यान से सुन लीजिए। अब MPPSC में जो क्वेश्चन आया था उस थ्योरी को थोड़ा सा देखते हैं। तो वो थ्योरी ये कहती है कि भाई जब व्याघ्रदेव, व्याघ्रदेव जो उनका ना, ओरिजिनल नाम लावण्य प्रसाद था, जब ये बूढ़े हो गए, जब लावण्य प्रसाद बूढ़े हो गए, व्याघ्रदेव बूढ़े हो गए, तो कर्णदेव के दो बेटे थे, इनके मतलब दो पोते हुए, किसके? व्याघ्रदेव के, क्योंकि इनका बेटा कौन? कर्णदेव। तो इनके दो पोतों के साथ क्या करने गए? ये तीर्थ यात्रा पर निकले। ये जो है कौन निकले? तो व्याघ्रदेव जो है वो तीर्थ यात्रा पर निकले, कहां से? गुजरात से, और भारत के अलग-अलग तीर्थ जो है उनके दर्शन करने गए, जिनमें प्रयागराज गए, प्रयागराज से आगे बढ़े, तो ऐसे करते करते बहुत सारी जगह गए थे। तो वो कहानी ज्यादा मानी जाती है, तो उसको समझना है हमको ध्यान से। तो यहां तक आपकी बात समझ में आ गई होगी कि सबसे पहले कौन? कुमारपाल। कुमारपाल ने जगह किसको दी? अर्णोराज को। अर्णोराज ने जो है, अ, के पास कौन सी जगह आ गई? व्याघ्रपल्ली, व्याघ्रबाड़ी। उन्हीं के बेटे का नाम लावण्य प्रसाद, जिसका नाम बघेल बाड़ी के कारण व्याघ्रदेव पड़ गया या व्याघ्रदेव पड़ गया, और यहीं से बघेल वंश की शुरुआत मानी जाती है। तो बघेलों के आदि पुरुष कौन है? व्याघ्रदेव है। ये पता चल गई। इनके बेटे कर्णदेव, जिनको दहेज में बांधवगढ़ मिला था, तो इस कारण खिलजियों के अटैक के कारण ये बांधवगढ़ का गए थे, ये थ्योरी है। लेकिन जो अब हम बात कर रहे हैं वो दूसरी थ्योरी की कर रहे हैं, तो उससे आगे बढ़ते हैं। तो बताया जाता है जो व्याघ्रदेव थे, जो व्याघ्रदेव थे, इनके कितने पौत्र, पौत्र का मतलब ग्रैंडसन, व्याघ्रदेव के क्या थे? दो पो-, पोते थे, जिनमें एक का नाम क्या था? तो एक का नाम था बीसल देव और एक का नाम था भीमल देव। देखिए व्याघ्रदेव इन दो पोतों के साथ क्या करने जा रहे हैं? तो पिलग्रिमेज करने जा रहे हैं, तीर्थ यात्रा पर निकल रहे हैं। इस थ्योरी को ज्यादा मान्यता इसलिए हम दे रहे हैं क्योंकि MPPSC इसी से क्वेश्चन बना चुका है। मैं बार-बार बोल रहा हूं, इसको थोड़ा सा आप ध्यान से रखेंगे, वो भी चीज याद रख सकते हैं, लेकिन यहां से क्वेश्चन आया। तो तीर्थ यात्रा पर निकले। तीर्थ यात्रा में सबसे पहले कहां गए? तो प्रयाग गए, प्रयागराज गए, वहां दर्शन किए। और प्रयागराज के पास ही एक जगह है, अगर हम मैप पे देखें तो आपको दिखेगा यहां पर प्रयागराज है, और प्रयागराज के पास ही जो है आपका एक तीर्थ पड़ता है जिसका नाम है चित्रकूट।
ये कहां पर आए? चित्रकूट जो है इनको दर्शन करना था। अब ये बहुत बड़े राजा महाराजा हुआ करते थे। अब देखिए जब उस समय राजा महाराजा हुआ करते होंगे तो उस समय इस तरह की व्यवस्था तो हुआ नहीं करती होगी कि मेक माई ट्रिप से जो है होटल्स की लिस्ट निकाली और वहां पर होटल बुक कर लिया। तो भाई व्याघ्रदेव के पास क्या ऑप्शन था रुकने के लिए? तो भाई जब भी राजा महाराजा निकलते थे तो वो दूसरे राजा महाराजाओं के यहाँ क्या होते होंगे, रुकते होंगे। तो यही चीज क्या हुई, जब ये प्रयागराज से चित्रकूट की तरफ आए तो चित्रकूट में आने पर एक जगह है कालिंजर, और कालिंजर में एक किला था जिसका किले का नाम था मारफा फोर्ट। कौन सा किला था? मारफा का किला था। इस मारफा के किले में इनको रुकवाया गया। कहां पे रुके हैं? कालिंजर। कालिंजर आज बांदा जो डिस्ट्रिक्ट है यूपी का, वहां पे आता है। देखिए ये पूरा का पार्ट एमपी यूपी बॉर्डर पर है, इसलिए हम लोग भले यूपी के अंदर बात कर रहे हैं लेकिन ये एमपी की history से बहुत सारा जुड़ा हुआ है। तो याद रखिए जब ये प्रयागराज से चित्रकूट की तरफ आ रहे थे तो कहां रुके? ये मारफा फोर्ट में रुके। मारफा फोर्ट जो है वो कहां पर है? तो कालिंजर में है। कालिंजर वर्तमान में बांदा में आता है। तो मारफा फोर्ट में जब रुके तो बताया जाता है कि जो कालिंजर था, कालिंजर पर उस समय एक राजा शासन कर रहा था जिनने इनको जो है यहां पर ठहराया था, जिसका नाम था राजभर, राजभर शासक। ये राजभर जो शासक हैं, मतलब आज भी यूपी में एक बहुत इंपॉर्टेंट कम्युनिटी है जिसको राजभर कहा जाता है। यूपी के अंदर बहुत सारे लोगों के आपको सरनेम राजभर मिलेंगे। एमपी की जितनी किताबें हैं उन्होंने राजभर को भर बोला है, तो ये भर और राजभर एक ही हैं, तो इनसे कंफ्यूज नहीं होना है। ध्यान से देखिए यहाँ पे, तो जो राजभर थे, राजभर के किले में रुके कौन? व्याघ्रदेव। तो व्याघ्रदेव के रुकने के बाद इनके साथ दो उनके पोते भी थे जिनका नाम हमने देख लिया क्या है, तो बीसल देव और भीमल देव हुआ करता था। तो बीसल देव और भीमल देव किसके यहां रुके हैं? तो बीसल देव भीमल देव जो है व्याघराज के साथ राजभर शासक या भर शासक के यहां मारफा के किले में रुके थे। अब जब ये मारफा के किले में रुके तो राजभर शासक या भर शासक ने इनसे एक विनती करी, इनसे कहा कि भाई हमारी चित्रकूट के पास एक रियासत है, इस रियासत का नाम है गहोरा। इस रियासत का नाम है क्या? गहोरा। ये चित्रकूट के पास जगह थी, एक रियासत थी जिसका नाम क्या था? गहोरा था। ये ध्यान से देख लीजिए। तो राजभर शासक जो है मारफा किले में इनको एक विनती करते हैं कि भाई जो ये गहोरा है हमारी रियासत, इसके ऊपर लोधियों ने कब्जा करके रखा है। इसके ऊपर किसने कब्जा कर रखा है? लोधी।
मध्य प्रदेश के अंदर जैसे गोंड है वैसे ही लोधी है, एक लोधी समाज भी हुआ करता है। जैसे उमा भारती का नाम सुना होगा आपने, तो उमा भारती लोधी जो थी, तो ये हम उन लोधी की बात कर रहे हैं। तो जो भर शासक थे उन्होंने कहा कि भाई हमारी एक रियासत है जिसके ऊपर किसने कब्जा करके रखा है, लोधियों ने कब्जा करके रखा है, जिसका नाम है गहोरा। तो गहोरा से गह-, गहोरा को आप स्वतंत्र करवा दीजिए। आप तो इतने बड़े शासक हैं, आप तो चालुक्य के जो है एक तरीके से सामंत हुआ करते थे, गुजरात के इतने बड़े शासक हैं, तो हमारी एक छोटी सी भूमि है, इसको दिलवा दीजिए, जिसका नाम गहोरा था। तो बताया जाता है कि जो व्याघ्र देव थे, व्याघ्र देव ने अपने दोनों पोते बीसल देव और भीमल देव को किसके यहां पर छोड़ दिया, तो भर के यहां पर, भर की सेना में इनको भर्ती करवा दिया। तो ये जो है भर की तरफ से अब लड़ेंगे किससे, लोधी से। मतलब अब बीसल देव और भीमल देव जो हैं वो किसके लिए काम कर रहे हैं, भर के लिए, क्योंकि इन्होंने इनके जो, आ, बोला जाए ग्रैंडफादर हैं, दादा जो है इनके व्याघ्र देव, उनसे विनती करी कि भाई गहोरा हमको दिलवा दो। तो जब गहोरा दिलवा देंगे तो भाई ये लोग इनका साथ देंगे, भर किसके अगेंस्ट देंगे, तो भर ये तीनों और लोधी, लोधियों के विरुद्ध यहां एक लड़ाई होगी जिसमें बीसल देव भीमल देव किसकी तरफ से लड़ेंगे, भर राजा की तरफ से लड़ेंगे। बताया जाता है कि लोधियों ने बीसल देव भीमल देव को हरा दिया। इसके बाद इनको लगा कि भाई इस क्षेत्र को तो जीतना है, तो इन्होंने क्या किया, जो लोधी का दीवान था, जो लोधियों के दीवान थे, इस दीवान का नाम था तिवारी, दीवान का नाम है तिवारी। तो इन्होंने तिवारी को लालच दिया, तिवारी को ल्यूर किया, लालच दिया। तिवारी से यह बोला कि भाई हमें जो है लोधियों पर जीत दिलवा दो और हम आपको गहोरा का आधा राज्य देंगे। तो बताया जाता है तिवारी जो लोधियों के दीवान थे उन्होंने किसका साथ दिया, तो उन्होंने बीसल देव भीमल देव का साथ दिया और लोधी को जहर दे दिया। जब लोधी को जहर दे दिया तो लोधी की हो गई मृत्यु और पूरा का पूरा गहोरा किसके पास आ गया, तो पूरा का पूरा गहोरा भर राजा के पास आ गया। तो भर ने ये पूरी रियासत जो है किसको दे दी, तो भर ने ये पूरी रियासत जो गहोरा की थी, गहोरा की रियासत आ गई किसके पास, तो आपका बीसल देव और भीमल देव के पास आ गई। बीसल देव और भीमल देव के पास कौन सी जगह आ गई है, तो बीसल देव और भीमल देव के पास ध्यान से सुन लीजिए कि कौन सी जगह आ गई, गहोरा आ गई। किससे जीती इन्होंने, तो इन्होंने जीती किससे, लोधियों से जीती। किसकी मदद से जीती, तो तिवारी की मदद से जीती, जो किसका दीवान था, लोधियों का दीवान था, जिसने जहर दे दिया था लोधियों को। नहीं नहीं, देखो यहां पर देखो हर तरह की कूटनीतियां होती हैं, हम किसी भी कास्ट पर किसी भी तरीके से ऐसा कमेंट नहीं कर सकते।
हर तरीके की चीजें हैं, सब जो है डिप्लोमेसी का काम होता है कि कौन कितना ज्यादा निपुण है, किसकी बातों में कितना दम है, कौन किसको अपनी तरफ कर लेता है, ये आज भी चीजें चलती रहती हैं। अब देखिए ध्यान से, यहां से आपको देखो, आपको इसको इस तरह से एनालिसिस नहीं करना, आपके एग्जाम्स में चीजें आती हैं इसलिए हम लोग पढ़ रहे हैं, तो हमको जो है एक बहुत अच्छे से एनालिसिस ऐसा करना है कि हमारे एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूरे बन जाए। हमें सबसे मेनली जो है हमारा ध्यान इस पे ये होना चाहिए, कहानी भले कैसी भी हो। तो बताया जाता है कि तिवारी ने क्या किया, तिवारी ने लोधियों को जहर दिया और पूरा का पूरा गहोरा किसके पास आ गया, इन दो भाइयों के पास आ गया जो भर के अधीन थे। तो भर ने पूरा का पूरा गहोरा दे दिया किसको, बीसल देव भीमल देव को, लेकिन स्वतंत्र नहीं किया, ये भर के अधीन थे। कौन, बीसल देव भीमल देव। ये बात बहुत ध्यान से सुन लीजिए कि बीसल देव भीमल देव किसके अधीन है, तो बीसल देव भीमल देव अधीन है किसके, भर के अधीन है, और उनको मिल गया गहोरा। अब गहोरा का आधा राज्य किसको देने की बात की गई थी, तिवारी को। तो तिवारी को ये ऑफर दिया गया कि भाई अपना आधा राज्य ले लो, लेकिन तिवारी ने बोला मैं दीवान ही ठीक हूं। तो इसके बाद जो है तिवारी को सम्मान में दो टाइटल्स मिले। जितने भी बघेलखंड के तिवारी हैं उनको बोला जाता है अधरजिया तिवारी, अधरजिया तिवारी। क्यों? क्योंकि इन्होंने आधा राज्य छोड़ दिया था जो इनको मिलना चाहिए था, तो अधरजिया तिवारी भी कहा जाता है। और दूसरा जो है सिंह। जितने भी बघेलखंड के तिवारी हैं वो अपने सरनेम, जैसे कोई भी नाम होगा तो सिंह तिवारी लगाते हैं। तो ये दो चीजें यहां से याद रखेंगे कि जो बघेलखंड के तिवारी थे जिन्होंने किसकी मदद करी थी, बीसल देव भीमल देव की, तो उनको जो है क्या कहा जाने लगा, अधरजिया, और दूसरा नाम मिला क्या, सिंह। तो वहां के जो भी तिवारी हैं वो अधरजिया तिवारी या सिंह तिवारी नाम का जो टाइटल है उसका प्रयोग करते हैं। तो होप ये कहानी आपको समझने आई होगी कि कहां से ये कहां पहुंच गए। तो बीसल देव भीमल देव के पास कौन सी रियासत आ गई, गहोरा की रियासत आ गई। तो ये जो है यहां पर अब शासन करेंगे। लेकिन बताया जाता है कि जो बीसल देव थे, ये बीसल देव को जाना पड़ा। कहां जाना पड़ा? तो बीसल देव को जो है बुलावा आ गया और बीसल देव को गुजरात जाना पड़ा। गुजरात में उस समय बताया जाता है कि बीसल देव जो थे, ये सोलंकियों का शासन तो चल रहा था, ये सामंती थे, तो सोलंकियों में जो शासन कर रहा था गुजरात में उसका नाम था भीम। भीम, भीमा जो शासक था, भीमा सेकंड जो थे, उनके बुलावे पे इनको कहां जाना पड़ा, गुजरात जाना पड़ा। तो ये गुजरात गए और वहां पर बीसल देव प्रधानमंत्री बन गए, उनके सबसे बड़े मंत्री बन गए किसके, भीमा द्वितीय के, सोलंकियों के। ये चले गए, बच गए यहां पर कौन, भीमल देव। ये चले गए कहां पर, ये गुजरात चले गए। गुजरात में किसके प्रधानमंत्री बन गए, तो ये गुजरात में प्रधानमंत्री बन गए आपके कुम-, अ, भीमा द्वितीय के, जो सोलंकी या चालुक्य शासक था। बाद में बताया जाता है जब भीमा द्वितीय की भी मृत्यु हो गई तो ये जो, अ, भीमल देव थे, बीसल देव थे, बीसल देव जो है राजा बन गए कहाँ के, गुजरात के। तो गुजरात में भी बघेल की शाखा चालू हो गई और मध्य प्रदेश में तो भीमल देव रहे, यहां पर भी बघेलों का कुछ राज्य चालू हुआ। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रख लेंगे।
ये देखिए ध्यान से, तो बीसल देव और भीमल देव में बीसल देव कहां जा रहे हैं? तो बीसल देव गुजरात जा रहे हैं भीम द्वितीय के पास, और वहां चालुक्यों के प्रधानमंत्री बन जा रहे हैं। और प्रधानमंत्री बनने के साथ साथ क्या हो रहा है? तो प्रधानमंत्री तो बन ही रहे हैं, साथ साथ कुछ समय के बाद वो शासक ही बन जा रहे हैं। तो एक शाखा बघेलों की कहां चालू हो गई? गुजरात में, और दूसरी शाखा कहां है? गहोरा में। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको पता चल गई। बताया जाता है इसके कुछ समय बाद ही जब बीसल देव के बाद इनके आगे की जो पीढ़ी थी उनके पास जगह आई थी, तो जब अलाउद्दीन खिलजी का जब आक्रमण हो रहा था तो अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात पर आक्रमण कब किया था? 1299 में। और ये पूरा का पूरा जो गुजरात वाली शाखा है वो किसके पास आ गई? तो खिलजियों ने इसको पूरा जीत लिया। खिलजियों ने कौन सा भाग जीत लिया? तो गुजरात वाली बघेल शाखा खत्म हो गई। क्यों? क्योंकि खिलजियों ने वहां पर आक्रमण कर दिया था। तो अब बची कौन सी शाखा? वो शाखा है मध्य प्रदेश के अंदर, और वह कहां से शुरू हो रही है? गहोरा से शुरू हो रही है। और हमारे लिए मध्य प्रदेश ही इंपॉर्टेंट है। तो बस आप इंडिकेशन के तौर पे यह कह सकते हैं कि वो शाखा खत्म हो गई कहां पर? तो वो शाखा खत्म हो गई है गुजरात में। किसके अटैक के कारण? तो अलाउद्दीन खिलजी के। अलाउद्दीन खिलजी जो था वो 1296 से 1316 तक इसने शासन किया था, और इस बीच में इसने बहुत सारी जगहों को जीता, गुजरात को जीता, रणथंभौर, वारंगल, चित्तौड़ और मालवा पर भी तो कब्जा किया था, जो हमने परमार में देखा था, महलक देव को हराया था। तो यहां पर जो है बस आप याद रख लीजिए, पहला जो है 1299 में कहां आक्रमण कर दिया? गुजरात पर, और गुजरात में जो बघेलों की शाखा शुरू हुई थी वो खत्म हो गई। हमको इससे ज्यादा जानना भी नहीं है। इसके बाद हमारा जो काम है वो किससे जुड़ा हुआ है? भीमल देव से, क्योंकि मध्य प्रदेश में कौन रह गया? भीमल देव रह गए। तो हम यहां से पूरी कहानी किसके बारे में समझेंगे? भीमल देव के बारे में समझेंगे। तो ये ध्यान से देखिए कि भीमल देव कौन थे, किस तरीके से ये चीजें आगे बढ़ी हैं। तो याद रखेंगे ये सारी चीजें जो मैंने आपको बताई हैं। तो अब हम बढ़ते हैं किसकी तरफ? भीमल देव की तरफ बढ़ते हैं। तो भीमल देव जो थे वो रह गए कहां? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में कौन सी जगह पर थे? गहोरा पे थे। अब मैं आपको इसलिए ये चीज बार-बार बोल रहा था, MPPSC ने पूछ लिया था क्वेश्चन कि जो बघेलों की प्रारंभिक राजधानी है वो क्या थी, और उसका आंसर उन्होंने गहोरा माना था। तो भाई बांधवगढ़ वाली अगर हम थ्योरी देखेंगे तो उसमें कहीं गहोरा का नाम ही नहीं आता है, लेकिन ये कहानी जो कहती है कि भीमल देव कहाँ रहे, तो कहाँ पे रहे हैं, तो वो गहोरा में रहे। और गहोरा एक छोटी सी रियासत है चित्रकूट के पास, आज भी प्रेजेंट है, तो याद रखेंगे। तो भीमल देव जो है शासक बन गए हैं कहाँ के? गहोरा के। लेकिन ये भी जो है किसके अधीन है? इनके ऊपर कौन सा शासक है? तो इनके ऊपर भर शासक है। ये भर के अंडर हैं, भर के अधीन है, भर की इन्होंने सुजैनिटी एक्सेप्ट करके रखी हुई है। अब देखिए यहां से कहानी आगे बढ़ती है। तो भीमल देव के समय ये किसके अधीन थे? तो ये अधीन है भर के, भर से अभी आजाद नहीं हुए। और जो भर थे वो भर किसके अधीन थे? तो दिल्ली सल्तनत के।
दिल्ली सल्तनत के, क्योंकि दिल्ली सल्तनत से इन्होंने संधि कर रखी थी। जैसे कि अलाउद्दीन खिलजी जीता है कई भाग, तो कई जगहों पर जीतने के साथ साथ वहां पर भी उसने उन जीतने के बाद बोल दिया कि भाई आप शासन तो करो लेकिन आप हमारे अधीन रहोगे। तो भर शासक किसके अधीन? दिल्ली सल्तनत के अधीन। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से समझ लीजिए, यहां से क्वेश्चन आता है इसलिए। तो दिल्ली सल्तनत के अधीन भर शासक और भर के अधीन भीमल देव। भीमल देव कौन? बघेल। तो बघेलों की शुरुआत कहां से हुई है? एमपी के अंदर। तो ये क्वेश्चन बनता है। तो एमपी में जो शुरुआत हुई है वो भीमल देव से हुई है। कई लोग बोलते हैं व्याघ्रदेव, तो व्याघ्रदेव आपको समझ गए कि व्याघ्रदेव को बघेलों का आदि पुरुष कहा जा रहा है, लेकिन एमपी के अंदर बघेलों की शुरुआत कहां से होगी? तो बघेलों की शुरुआत भीमल देव से होगी। ये फैक्ट बिल्कुल मत भूलिएगा। एमपी में कहां से शुरुआत होगी? तो भीमल देव से शुरुआत होगी। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। और इनकी जो राजधानी है वो क्या है? गहोरा है। अब देखिए भीमल देव के बाद बहुत सारे शासक बने। भीमल देव के बाद रानिंग देव के पास गद्दी आई, रानिंग देव के बाद बुल्लार देव बन रहे हैं, बुल्लार देव के बाद सिंह देव, सिंह देव के बाद वीरम देव। ये जो पांच शासक हैं जो मैंने यहां पे लिखे हैं, इसके बाद भी शासक हुए हैं, लेकिन हमें इनसे एक दो पॉइंट आ सकते हैं। तो इसलिए जैसे मैंने आपको बोला कि बघेल वंश तो बहुत लंबा है, हम कितने शासकों के नाम याद करेंगे, तो आप सारे नहीं याद करेंगे, जो जो मैं आपको बता रहा हूं उन पर ज्यादा जोर देना है। देखिए इसके बाद जो है और भी शासक हुए हैं, सालीवाहन भी हुआ, लेकिन हमें इनमें से मेन मेन पॉइंट निकल कर आते हैं, तो ये हम ध्यान से देखते हैं। तो भीमल देव सबसे पहले कहां? गहोरा में। और ये बघेलों की शुरुआत एमपी में कहां से होगी, ये क्वेश्चन आएगा तो आप बोलेंगे एमपी के अंदर बघेलों की शुरुआत कहां से होगी, तो भीमल देव से होगी। बिल्कुल, थैंक यू, अच्छे से समझने आ रहा है आप लोगों को, तो बस ध्यान से सुनिए, आपको चीजें क्लियर होती जाएंगी। तो यहां पर समझने आया आपको ये पांच शासक हैं जो जिनके थोड़े बहुत नाम आपको याद रखने हैं, इनसे एक एक फैक्ट मैं आपको बता दूंगा तो चीजें क्लियर हो जाएंगी। देखिए भीमल देव से शुरुआत हो गई, लेकिन किसके अधीन है ये? भर के अधीन, और भर किसके? दिल्ली सल्तनत के अधीन। अब देखिए जो रानिंग देव थे, रानिंग देव ने खुद को किससे आजाद करा लिया? तो भर से आजाद करा लिया। रानिंग देव ने खुद को किससे आजाद करा लिया? भर से आजाद करा लिया। या यही क्वेश्चन पेपर में आ जाएगी, अब भर कहां से शासन करते थे? तो भर को देख लीजिए, भर जो है कालिंजर से शासक करते थे। तो अगर पेपर में आता है कि किस शासक ने कालिंजर से मुक्ति दिलवा दी या which ruler freed from Kalinjar, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा वहां पर? रानिंग देव। रानिंग देव ने किससे आजादी दिलाई? भर से आजादी दिलाई, लेकिन दिल्ली सल्तनत के ये अभी भी अधीन है। ये किससे आजाद हो रहे हैं? भर से आजाद हो रहे हैं। लेकिन जब बुल्लार देव बना तो बुल्लार देव ने किससे आजादी दिलवा दी? दिल्ली सल्तनत से दिलवा दी। तो पहला इंडिपेंडेंट बघेल रूलर, पहला स्वतंत्र बघेल शासक कौन है? तो पहला बघेल स्वतंत्र शासक जो है वो बुल्लार देव है। तो पहला जो स्वतंत्र शासक वो कौन है? बुल्लार देव है। और इसने एक टाइटल लिया था महाराजा धीराज। महाराजा धीराज का टाइटल किसने लिया है? तो महाराजा धीराज का टाइटल बुल्लार देव ने लिया है। और जो ये था, इस समय ये आजाद हो गए, ना अब दिल्ली सल्तनत है, ना अब क्या है, ना अब भर शासक है। रानिंग देव ने कलिंजर से आजादी दिलाई या भर से शासक से आजादी दिलाई, और बुल्लार देव ने जो है दिल्ली सल्तनत से भी आजादी दिला दी, और ये हो गए इंडिपेंडेंट रूलर्स। और बुल्लार देव की ही जो पत्नी थी उन्होंने शीतला माता का मंदिर बनवाया है, जो बघेलों की क्या कहलाती हैं, कुल देवी। बघेलों की जो कुल देवी हैं उनका नाम याद रख लेंगे, शीतला माता का मंदिर इन्होंने ही बनवाया था बुल्लार देव की पत्नी ने। इसके बाद सिंह देव थे, अत्यधिक धार्मिक थे, बहुत ज्यादा रिलीजियस प्रवृत्ति के थे, धार्मिक प्रवृत्ति के थे। प्रयागराज गए और प्रयागराज में जल समाधि ले ली, राजपाट छोड़ दिया, प्रयागराज में जल समाधि ले ली। इसके बाद आए वीरम देव। वीरम देव बहुत ज्यादा वीर थे और वीर होने के साथ साथ इनको कहा जाता है कि इनका कंपैरिजन ईरान के रेसलर पहलवान नीरम से इनको कंपेयर किया जाता है। उस समय वहां का एक बहुत बड़ा पहलवान था जिसका नाम नीरम था, जिससे किसको कंपेयर किया जाता है, वीरम से। इनके पास बताया जाता है प्रयागराज से लेकर अमरकंटक तक का क्षेत्र इन्होंने जीत लिया था और इन्होंने विस्तार किया। जैसे मैंने बताया स्थापना होती है, फिर विस्तार होता है, फिर पतन होता है। तो वीरम देव के समय यह घटना हुई है। तो इनके नाम आपको विशेष तौर पर याद रखने हैं। सबसे पहले भीमल देव, भीमल के बाद रानिंग देव, रानिंग के बाद बुल्लार देव, बुल्लार के बाद सिंह देव और सिंह देव के बाद वीरम देव। वीरम देव के पास एक बहुत बड़ा क्षेत्र है, कहां से कहां तक, तो आपका प्रयागराज से अमरकंटक तक। सिंह देव ने जल समाधि ले ली, किसमें ले ली, तो आपका प्रयागराज में ले ली। बुल्लार देव ने आजादी दिलवा दी, स्वतंत्र हो गए दिल्ली सल्तनत से, क्योंकि उस समय जो है तुगलक वंश जो था वो पतन पे था। और इसके अलावा रानिंग देव ने भर से आजादी दिला दी, कालिंजर से आजादी दिला दी। तो ये चीज आपको जो समझने आ रही होगी। आज का टॉपिक बघेल वंश है, बघेल वंश पढ़ रहे हैं हम, तो आपको समझने आ रहा होगा बघेल वंश कहां से एमपी में शुरू हो रहा है, भीमल देव से। तो शुरू करते हैं इसको। तो भीमल देव की बात हम कर लेते हैं। अब जो भीमल देव था, इनका शासन कब से शुरू हुआ, 1236 से शुरू हुआ। भीमल देव ने कब से शासन करना चालू किया, तो 1236 में शासन किया। और गहोरा में बघेल वंश के संस्थापक कौन कहे जाएंगे, गहोरा या मध्य प्रदेश के अंतर्गत, तो founder of Baghel dynasty in Gahora Bhimal Dev. और इन्हीं का जो बेटा है वो है रानिंग देव, जो कि सन है भीमल देव का। और Gahora was freed from Kalinjar ruler at this time. तो याद रखेंगे गहोरा इस समय कालिंजर शासक से मुक्त हो गया। और कालिंजर पर कौन शासन कर रहा था, तो मैंने अभी आपको बताया भर शासक या राजभर शासक जो है शासन कर रहे थे। तो भीमल देव के बाद रानिंग देव ने आजादी दिलवा दी भर से, लेकिन दिल्ली सल्तनत के अभी भी अधीन है। इसके बाद जो शासक बनेंगे रानिंग देव बने। रानिंग देव किसके बेटे? तो सन ऑफ भीमल देव। ये भीमल देव के बेटे हैं और इन्होंने किससे आजादी दिला दी? कालिंजर से दिला दी। अब देखिए ये जो चीज है, यहां से एक फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट जो है मैं बता रहा हूं आपको कि ये जो है ये कहानी तो आपको पता चल गई भाई रानिंग देव कहां से, किसके बेटे? भीमल देव के, और किससे आजादी दिला रहे हैं? कालिंजर से। कालिंजर शासक से मुक्त हुआ, लेकिन ये हमें कहां से पता चलता है? तो बघेलों की एक किताब है, एक ग्रंथ है जिसका नाम है वीर भानुदेव काव्यम। वीर भानुदेव काव्यम, वीर भानुदेव काव्यम में यह दिया गया है और उसके आधार पर हम कहते हैं कि रानिंग देव ने जो है कालिंजर से आजादी दिलाई थी। इस किताब का नाम जरूर याद रख लीजिए। MPPSC को बहुत ज्यादा मोहब्बत है किताबों से, तो वो पूछता ही पूछता है। बहुत सारी बुक्स के नाम आपसे पूछता है, ये बुक्स किससे रिलेटेड हैं, ये बुक के राइटर कौन थे, तो ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो याद रख लीजिए वीर भानु काव्यम जो है वो बघेलों की लिखी हुई एक ग्रंथ है जिसके अंदर ये पता चलता है इन्होंने कालिंजर से आजादी दिलवा दी थी। इसके बाद देखिए बुल्लार देव। अब जो बुल्लार देव थे, बुल्लार देव के बारे में अगर हम बात करें तो बुल्लार देव के बारे में आपको दिख रहा होगा कि बुल्लार देव जो थे इनके बारे में एक किताब में दिया गया है। बुल्लार देव ने क्या बताया था मैंने कि बुल्लार देव आजाद हो गए थे किससे? तो बुल्लार देव को आजादी मिल गई थी आपका तुगलकों से, दिल्ली सल्तनत से इन्होंने आजादी दिलवा दी थी। तो दिल्ली सल्तनत से ये क्या हो रहे हैं? दिल्ली सल्तनत से इंडिपेंडेंट हो रहे हैं, दिल्ली सल्तनत से इंडिपेंडेंट हुए। तो इनने एक टाइटल लिया जिसका नाम था महाराजा धीराज, महाराजा धीराज। और इनके बारे में जो फिरोज शाह तुगलक थी उसकी एक किताब है तारीख फिरोज शाही, जिसने, जिसको किसने लिखा है? जियाउद्दीन बर्नी और शम्सउद्दीन अफीफ की ये किताब है, जिसमें किसके बारे में दिया गया है? तो आपका बुल्लार देव के बारे में दिया गया है। तो बुल्लार देव से ये याद रख लेंगे कौन सी किताब में दिया है, तारीख फिरोज शाही, जो किसकी? अफीफ, जिसको शम्सुद्दीन अफीफ और जियाउद्दीन बर्नी की किताब है। इस पर भी MPPSC क्वेश्चन पूछ चुका है। और इन्होंने कौन सा टाइटल लिया था? महाराजा धीराज का। और इन्हीं के समय कौन सा मंदिर बना है? तो इस समय शीतला माता का मंदिर है, जो मल्ल देवी थी, इन्हीं की जो पत्नी थी बुल्लार देव की, उन्हों, उनके द्वारा बनवाया गया था। अब बुल्लार देव के बाद कौन बना? सिंहदेव बना। सिंहदेव ने जल समाधि ले ली, लेकिन उसके बाद शासक बन गया वीरमदेव। वीरमदेव का जो शासन था वो तेरह सौ नवासी से चौदह सौ अड़तीस था, 1389 से 1438 के बीच में था। और इस समय बताया जाता है कि इन्होंने अपना जो शासन था वो प्रयागराज से अमरकंटक तक फैला दिया था। और ये किस किस से मिलता है? तो तारीख मोहम्मदी से मिलता है। तारीख मोहम्मदी में ये जो है फैक्ट दिया गया है कि भाई जो आपके वीरम देव थे, वीरम देव को मैंने एक फैक्ट आपको बता दिया, इनको नीरम से भी कंपेयर किया जाता है। नीरम कहाँ का रेसलर, नीरम कहाँ का पहलवान था? तो नीरम जो था ईरान का, ईरान के पहलवान नीरम से कंपेयर किया जाता है किसको? वीरम को, जिन्होंने कब शासन किया? 1389 से 1438। अगर आप दिल्ली सल्तनत पढ़ेंगे तो दिल्ली सल्तनत में एक वंश आता है जिसका नाम है तुगलक वंश। और तुगलक वंश का टाइम आप देखेंगे तो तुगलक वंश आ गया था 1320 में और कब से कब तक चला था? 1414 तक। तो ये जो है उसी समय थे। तो जब तुगलक वीक होने लगे, एक तुगलकों में राजा हुआ जिसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक की पॉलिसीज इतनी बेकार थी कि इतने रिवोल्ट हुए उस समय कि लोग परेशान हो गए थे। 1325 से 1351 तक किसने शासन किया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने। 1320 से 1325 जो है आपका गयासुद्दीन तुगलक, 1325 से 1351 आपका मोहम्मद बिन तुगलक और 1351 से तेरह सौ नवासी, 1389 तक किया था फिरोज शाह तुगलक। और फिरोज शाह तुगलक के बाद ही वीरमदेव का शासन आया। तो फिरोज शाह तुगलक एक स्ट्रांग रूलर था, लेकिन उसके बाद जो है अबू बकर, नर्स, नसीरुद्दीन तुगलक, ये सारे बहुत वीक रूलर्स थे, तो इन्होंने आजाद कर लिया था। और इनका जो राज्य है अमरकंटक से प्रयागराज फैला हुआ है। तारीख मोहम्मदी लिखी है, तारीख मोहम्मदी में यह फैक्ट दिया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज याद रखेंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको समझने आ रही होगी। इसके बाद देखिए कि ये हमको समझ में आ गया कि इनके पास कहां का क्षेत्र आ गया, तो प्रयागराज से अमरकंटक तक का क्षेत्र आ गया। अब वीरमदेव के बाद भी कुछ शासक बने थे जिनके नाम हमको बिल्कुल याद नहीं रखने हैं, कोई इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नरहरि देव बने थे 1439 से 1470 के बीच में, भेद चंद्र बने थे, इसके अलावा सालीवाहन बने थे। इनके नाम जो है भले लिखे हुए हैं, लेकिन यहां पर इसको जो है इससे ज्यादा आपको कुछ और चीज समझनी है, इसलिए मैं ये चीज बता रहा हूं। तो ध्यान से देखिए अब क्या हुई है, दिल्ली सल्तनत पर एक शाखा आती है 1414 से, 1414 से 1451, 1414 से 1451 के बीच में दिल्ली सल्तनत पर एक वंश शासन करता है जिसका नाम है सैयद वंश। सैयद वंश काफी बहुत ही मामूली सा वंश था सैयद वंश, जिसने बोला जाता है कि कुछ ही वर्ष 36 साल ही शासन किया था। और इस शासन में इनके पास बहुत बड़ा क्षेत्र नहीं था। खिज्र खान, मुबारक शाह, मोहम्मद शाह, अलाउद्दीन आलम शाह, चार शासक हुए थे, बहुत ज्यादा इस समय प्रोमिनेंट नहीं थे। लेकिन बताया जाता है कि उस समय जो था, इस समय एक जो चीज जगह थी वो बहुत ज्यादा आगे बढ़ रही थी और शिक्षा का एक बहुत बड़ा केंद्र बन चुकी थी। और इसी समय बताया जाता है एक जगह थी जिसका नाम क्या था, जौनपुर। और जौनपुर में एक शासक आ गए थे जिनको बोला जाता था शार्की शासक।
तो भाई दिल्ली सल्तनत वीक हो चुकी है, तो बघेलों ने अब साथ देना किसका चालू कर दिया? शार्की का। और शार्की के जो हुसैन शाह शार्की थे वो चाहते थे कि दिल्ली की गद्दी पर कब्जा कर लें। अब देखिए चौदह से चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक की बात है, लेकिन चौदह सौ इक्यावन जब चल रहा होगा तो नरहरि देव होंगे शासक। लेकिन मैंने आपको बार बार कहा इनके नाम नहीं याद रखने, बस रेफरेंस के लिए बता रहा हूं कि शर्की यहां शासन कर रहे थे, क्या घटना घटी है। इनके बाद के जो नाम आपको शुरू के पांच नाम याद रख लीजिए, भीमल देव, भीमल देव के बाद रानिंग, बुल्लार देव, सिंह देव और नीरम। इसके बाद इनके नाम नहीं याद रखने हैं, बस रेफरेंस के लिए याद रखिए। जब दिल्ली पर सैयद वंश शासन कर रहा था तब लोग होंगे ये। और सैयद के बाद एक वंश आया जिसका नाम था लोधी वंश। ये लोधी जो है ये अफगानी लोधी हैं और इन्होंने कब से कब तक शासन किया? 1451 से 1526 तक। इनके तीन शासक हुए, जिन तीन शासकों में कहा जाता है क्या क्या, तो सबसे पहले बहलोल लोधी हुए, बहलोल लोधी के बाद सिकंदर लोधी और सिकंदर लोधी के बाद इब्राहिम लोधी शासक बना। तो इब्राहिम लोधी तक ये शाखा चलती रही। तो हुआ क्या कि लोधियों में जब आए शासक तो नरहरि देव थे और इनकी दोस्ती किससे बढ़ रही थी? शर्कियों से, जौनपुर के। तो दिल्ली सल्तनत और शर्की के बीच में भी लड़ाई थी, क्योंकि दिल्ली अपनी जो है अधीनता स्वीकार कराना चाहता था, जौनपुर अपनी। तो इनके बीच में जो है बघेल आ रहे थे और बघेल साथ किसका दे रहे थे? जौनपुर का। तो जौनपुर का साथ दे रहे थे जब सैयद थे तब तक तो ठीक था। लोधी आए तो भाई बहलोल लोधी के समय ये थे, लेकिन बहलोल लोधी के बाद जो बताया जाता है जब भेद चंद्र हुआ था तब सिकंदर लोधी आ गया था और सिकंदर लोधी ने जो है दो बार आक्रमण कर दिया था भेद चंद्र के ऊपर। तो भेद चंद्र के ऊपर ये आक्रमण हुआ। इसके बाद जब सालीवाहन आया तो सालीवाहन के समय भी बताया जाता है कि क्या हुआ, तो सालीवाहन ने जो है एक तरीके से सालीवाहन के समय बताया जाता है कि कौन शासन कर रहा था, तो सिकंदर लोधी शासन कर रहा था। और सिकंदर लोधी के शासन के कारण, सिकंदर लोधी के शासन के कारण यहां पे बताया जाता है कि ये इनको बुरी तरह हरा दिया था सालीवाहन को। तो यहां पर समझने आ रहा था बघेलों को कि भाई इस तरीके से अगर हम चलेंगे तो हम पर बार बार दिल्ली सल्तनत आक्रमण करती रहेगी। तो दोनों के समय आक्रमण हुआ। इसके बाद जो है जो शासक बने वो बहुत ज्यादा कूटनीतिज्ञ थे। इसके बाद जो बहुत डिप्लोमेटिक रूलर बने जिनको काफी राजपाट की समझ थी, जिनका नाम था वीर सिंह देव, इनसे ज्यादा काफी होशियार थे, तो वो राजा बने जिनका नाम क्या था? वीर सिंह देव बघेल। तो नाम याद रख लीजिए, क्या बता रहा हूं मैं, वीर सिंह देव बघेल, वीर सिंह देव बघेल। MPPSC ने इन्हीं के ऊपर क्वेश्चन पूछा था कि भाई जो वीर सिंह देव की प्रारंभिक राजधानी क्या थी? तो अभी भी कहाँ रहेंगे ये लोग? गहोरा में रहेंगे। यही क्वेश्चन आया था वीर सिंह देव के ऊपर। उन्होंने वीर सिंह देव दिया था, बघेल भी नहीं दिया था। वीर सिंह बुंदेला भी हुए हैं, वीर सिंह देव बुंदेला, तो वो बुंदेला वंश के भी थे और वीर सिंह देव कहाँ के हैं? तो आपके बघेलों में भी हैं। तो दोनों के अंदर दिया था। ऑप्शंस के अंदर जितनी राजधानी थी वो सब बघेलखंड के अंदर थी। तो अगर आप पढ़ेंगे तब जाकर आप आंसर कर पाएंगे। तो याद रख लीजिए वीर सिंह देव जो है बघेलों में भी हैं और बुंदेलों में भी हैं। अब यहां पर हम बात कर रहे हैं जब वीर सिंह देव आए तो वीर सिंह देव के जो है संबंध किससे होंगे? मुगलों के साथ होंगे। मुगलों के साथ ये किसी ना किसी तरह से संबंध स्थापित करेंगे। तो ये जो है इनकी जगह तो थी गहोरा, लेकिन अभी क्या मैंने बताया कि शर्कियों से एक तरीके से दुश्मनी, शर्कियों का साथ कौन दे रहे हैं? शर्कियों का साथ दे रहे हैं पूरे के पूरे बघेल। लेकिन बघेलों के पीछे कौन पड़ गए हैं? दिल्ली सल्तनत, क्योंकि उनको सुहा नहीं रहा था कि जौनपुर का साथ दिया जा रहा है। तो जब वीर सिंह देव बघेल आए तो वीर सिंह देव बघेल ने क्या किया? शर्कियों से पूरे नाते तोड़ दिए। और इब्राहिम लोदी जो था, इब्राहिम लोदी की एक तरीके से जो है अधीनता स्वीकार कर ली कि भाई हम जो है दिल्ली सल्तनत के विपरीत नहीं जाएंगे, नहीं तो हम पर बार बार आक्रमण होता रहेगा और युद्ध होता है तो बहुत ज्यादा नुकसान भी होता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कोचिंग बात हो गई आपकी कि भाई वीर सिंह देव बघेल के समय क्या बात हुई, तो वीर सिंह देव बघेल ने जो है शर्कियों का साथ छोड़ दिया और ये जो है एक न्यूट्रल बॉडी हो गया कि भाई दिल्ली सल्तनत ही अभी मजबूत है तो दिल्ली सल्तनत के साथ रहते हैं। अब जब दिल्ली सल्तनत के साथ थे तो उस समय क्या हुआ, तो 1526 में बाबर आ गया और बाबर ने दिल्ली सल्तनत के शासक इब्राहिम लोदी को हरा दिया। तो ये घटना हो गई। तो इब्राहिम लोदी को किसने हरा दिया? बाबर ने हरा दिया। अब फिर दिक्कत, तो अब जो है मुगलों और बघेलों के बीच की कुछ चीजें होंगी। तो हम जो है अब जो पढ़ने वाले हैं वो बघेल और मुगल्स का रिलेशंस पढ़ने वाले हैं कि बघेल और मुगल में क्या रिलेशन रहा था। तो बघेल और मुगल के बीच में भी बहुत सारी चीजें हैं। ये जो है पार्ट जो है इसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, ये काफी थोड़ा सा बड़ा जाएगा तो इसको मैं एक और पार्ट में आपको चीजें बता दूंगा जिसमें हम लोग बघेल और मुगल्स का रिलेशंस पढ़ेंगे। लेकिन थोड़ी थोड़ी मोटी मोटी चीज मैं आपको आज ही बता देता हूं, नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे, क्योंकि बहुत सारे फैक्ट्स जुड़े हुए हैं तो इन दोनों पार्ट्स को आप अच्छे से देख लेंगे तो आपकी चीज कवर हो जाएगी। तो देखिए बघेल और मुगल्स का रिलेशन, जब वीर सिंह देव बघेल थे तो वीर सिंह देव बघेल के समय ही कौन आया? बाबर आया। बाबर ने एक युद्ध लड़ा, बाबर ने एक युद्ध लड़ा 1526 में, जिसको कहा जाता है पानीपत का युद्ध। पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी हार गया और बाबर जो है भारत से जाने को तैयार नहीं था। तो बाबर के आने के बाद जो है बाबर का एक और युद्ध हुआ 1527 में, जिसको कहा जाता है खानवा का युद्ध। आगरा के पास जगह है खानवा, वहां पर यह युद्ध हुआ। और 1527 का जो युद्ध था, 1527 का जो वॉर था, जिस वॉर को क्या कहा जाता है? बैटल ऑफ खानवा। कौन सा बैटल है? Battle of Khanwa. Battle of Khanwa हुआ। तो ये एक चीज आपको समझ में आ रही होगी कौन सा बैटल हुआ है, बैटल ऑफ खानवा। और बैटल ऑफ खानवा किस किस के बीच में हुआ? बाबर वर्सेस राणा सांगा। राणा सांगा जो मेवाड़ के शासक थे और बाबर, इन दोनों के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था? 1527 का युद्ध हुआ। देखिए, बताया जाता है कि जब बाबर भारत आया था तो बाबर को भारत लाने के लिए, इब्राहिम लोदी को हराने के लिए जो इनविटेशन दिया था, जो निमंत्रण दिया था, वो किसने दिया था? तो वो आलम खान लोदी, दौलत खान लोदी और राणा सांगा नहीं दिया था, क्योंकि ये चाहते थे दिल्ली की गद्दी जीतना। दिल्ली की गद्दी मिल नहीं पा रही थी। तो जो बाबर था वो एक लुटेरा था जो आपका फरगना से आया हुआ था और बहुत सारी जगह भारत में भी पंजाब के आसपास के सूबे इसने जीत लिए थे। तो इन्होंने सोचा इस लुटेरे से मदद लेते हैं और दिल्ली पर कब्जा करते हैं, लेकिन हुआ विपरीत कि इसने दिल्ली तो जीत लिया, फिर ये दिल्ली से वापस जाने को मना कर दिया। तो फिर राणा सांगा जिसने पूरी मदद करी थी, सारी सेना के लिए जो है सारी टेक्टिक्स बताई थी, स्ट्रेटेजी बताई थी, खाने पीने के सारे इंतजाम किए थे, अंदर आने के रूट्स बताए थे, वही चीज जो है भारी पड़ गई थी किसके लिए? राणा सांगा के लिए। तो राणा सांगा ने एक युद्ध लड़ा 1527 में, जिसको खानवा का युद्ध कहा जाता है। तो खानवा का युद्ध हुआ। उस खानवा के युद्ध में क्या बातचीत हुई? तो खानवा के युद्ध में बताया जाता है कि बाबर को पता था अगर खानवा का युद्ध हारा तो भारत छोड़कर ही जाना पड़ेगा, ऐसे ही ना फरगना बचा है, क्योंकि बाबर जो आया था फरगना के साथ साथ इसके पास जितने भी अफगानिस्तान में काबुल हार गया था, फरगना हार गया था, इसके अलावा जो है आपका गजनी पर भी कुछ समय इसने शासन किया था, वो जगह भी चली गई थी, आपका समरकंद भी हार गया था। तो बाबर जो है, बाबर के पास रहने के लिए जगह नहीं थी। भारत आया तो बहुत अच्छी जगह मिल गई कि भाई राजा ही बन जाऊंगा। तो बाबर को पता था वापस जाएंगे तो वहां पर भी हार है, यहां पर भी हार है। तो बाबर ने के लिए ये एक तरीके से फाइनल वॉर था कि ये हारे तो फिर कुछ नहीं बचेगा। तो ये अस्तित्व की लड़ाई के लिए बाबर ने ये युद्ध लड़ा 1527 का खानवा का युद्ध, और इसने जो है लोगों को भड़काया, मतलब जो उसकी सेना थी उसमें ये फैलाया कि भाई ये जिहाद युद्ध है, ये हिंदू और मुस्लिमों के बीच में युद्ध है, तो इसको क्रूसेड वॉर कहा जाता है। तो क्रूसेड वॉर था कौन सा, या जिहाद युद्ध था कौन सा? आपका 1527 का, जिसको खानवा का युद्ध कहा जाता है। और खानवा के युद्ध में बाबर, बोला जाता है कि बाबर को शराब पीने का बहुत ज्यादा शराब पीता था, तो उसने ये भी तक कह दिया था कि ये युद्ध जब तक मैं नहीं जीत जाता हूं मैं शराब को हाथ भी नहीं लगाऊंगा। और अपनी सेना में इस तरीके से जो है लोगों को धर्म के नाम पर लड़ाया जाए तो उनमें बहुत ऊर्जा आ जाती है। तो इसने अपने सैनिकों से भी बोला कि ये जिहाद युद्ध है, अगर ये युद्ध नहीं जीतोगे तो अस्तित्व खत्म हो जाएगा, इस्लाम जो है खत्म हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है उसके सैनिक जो थे वो भी बहुत ज्यादा एनर्जेटिक हो गए और पूरे के पूरे जो है बाबर और राणा सांगा के बीच में ये युद्ध हुआ। बताया जाता है कि राणा सांगा जो है इस युद्ध में जो थे उनके पास सेना भी थी काफी, लेकिन एक जो तीर था, बताया जाता है कि बाबर ने शुरुआत में तीर नहीं चलवाए थे, बाद में एक तीर लग गया था राणा सांगा को, और जब राजा मर जाता है तो फिर सेना बिखर जाती है, तो राणा सांगा हार गए थे। लेकिन हमें याद रखना है कि राणा सांगा का साथ किसने दिया था, तो राणा सांगा का साथ दिया था वीर सिंह देव ने। अब वीर सिंह देव दे रहे हैं राणा सांगा का हाथ, पहले दे रहे थे शर्कियों का, तो शर्कियों के ऊपर दिल्ली सल्तनत हावी हो रही थी, फिर दिल्ली सल्तनत का देने लगे तो दिल्ली सल्तनत में मुगल आ गए। अब जब राणा सांगा का साथ दे रहे थे तो राणा सांगा भी हार गए, तो बघेल जहां साथ दे रहे हैं वहां दिक्कत हो जा रही है। तो राणा सांगा से हार गए, राणा सांगा हार गया किससे, बाबर से। लेकिन अब इनका साथ कौन दे रहा था, इनका साथ जो है वीर सिंह देव दे रहे होंगे। अब जब वीर सिंह देव इनका साथ दे रहे थे तो वीर सिंह देव जब इनका साथ दिया तो बाबर ने तो इनको हरा दिया, इनको मार दिया। तो वीर, वीर सिंह देव की बारी आई, तो वीर सिंह देव ने एक तरीके से मित्रता कर ली थी बाबर से, बता दिया था कि भाई मैं तुम्हारी तरफ से ही लड़ने आ रहा हूं। तो ये इस तरह की घटना हुई थी और बाबर और जो है राणा सांगा के कारण, बाबर राणा सांगा के युद्ध के कारण वीर सिंह देव और बाबर जो है मित्र बन गए, क्योंकि बाबर को भी लगता था कि भाई भारत में कोई ना कोई के साथ तो मित्रता करनी पड़ेगी, तभी तो हम विस्तार कर पाएंगे, अपना जो है राजपाट फैला पाएंगे। तो वीर सिंह देव और बाबर क्या बन गए, मित्र बन गए। तो यहां से किसके रिलेशन चालू हुए, बघेल और मुगलों के जो है संबंध यहां से प्रारंभ होते हैं। तो इसके बाद जितने भी शासक हुए हैं उनके रिलेशन जो है मुगलों के साथ कहीं ना कहीं बने रहेंगे। तो इनके बाद जो है आप जो शासक देखेंगे, सबसे पहले वीर सिंह देव रहेंगे। वीर सिंह देव के संबंध बाबर से अच्छे, वीर सिंह देव का बेटा जो है वीर भानु बघेल, उसके संबंध हुमायूं से अच्छे। लेकिन हुमायूं को हरा देता है शेरशाह सूरी, तो शेरशाह सूरी से संबंध खराब हो जाते हैं वीर भानु बघेल के। तो जितने भी शासक हुए हैं मुगलों में, मुगलों में कौन कौन हुए, बाबर, बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर के बाद शाहजहां, शाहजहां के बाद बताया जाता है औरंगजेब, औरंगजेब के बाद जो है बहादुर शाह प्रथम, फिर जहांदर शाह, रफीउद्दौला, रफीउद्दरजात हुआ, इसके बाद फर्रुख शियर, मोहम्मद शाह रंगीला, आलमगीर सेकंड, आलमगीर सेकंड के बाद शाह आलम सेकंड, और फिर अकबर शाह सेकंड, और आपका जो है बहादुर शाह जफर तक जाएगा पूरा। लेकिन हमें जो रूलर्स देखने हैं इसमें जो कहानी चलेगी बघेलों की, देखिए इसलिए मैं बोल रहा हूं इसका सेकंड पार्ट लेना जरूरी है क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे, यहां तक की कहानी आप ध्यान से समझ चुके हैं। तो इसके बाद जो बघेल और मुगल्स का रिलेशन है वो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। लेकिन एक बात आप ध्यान से और सुन लीजिए कि भाई बघेलों के अंदर कौन कौन को पढ़ना है हमको। तो बघेलों के अंदर वीर सिंह देव, वीर सिंह देव के बाद वीर भानु बघेल, वीर भानु के बाद रामचंद्र बघेल, रामचंद्र के बाद वीरभद्र बघेल, वीरभद्र के बाद विक्रमाजीत या विक्रमादित्य कहा जाता है, और विक्रमाजीत के बाद जो बना वो अमर सिंह बना, अमर सिंह के बाद अनूप सिंह, अनूप सिंह के बाद अवधूत सिंह, अवधूत सिंह के बाद जो है आपका अजीत सिंह बने थे।
इसके अलावा अठारह सत्तावन की क्रांति भी पढ़ाऊंगा मैं, जो बघेलों के समय हुई थी, तब रघुराज सिंह थे, और रघुराज सिंह के बाद जो आखिरी पढ़ते हैं मार्तंड सिंह जुदेव, पुष्पराज सिंह आज तक हैं, तो वो बघेलों के अंतर्गत ही हैं। तो बघेल आपका मेंस के अंदर भी है, बहुत सारे रूलर्स हैं इसमें, लेकिन जो आज की क्लास है इससे आपको क्या याद रखना है, तो सबसे पहले जो मैंने बेसिक्स आपको बताए हैं उन बेसिक्स को आप अच्छे से देख लीजिए। बघेल एंड मुगल्स रिलेशंस पे हम लोग सेकंड लेक्चर लेंगे, जिससे आपके बघेल्स के जितने भी डाउट्स हैं वो भी क्लियर हो जाएंगे। तो मैं जो बोल रहा हूं, आप आज के लेक्चर से सबसे पहले ये पांच रूलर्स को बहुत अच्छे से देख लीजिए। कौन कौन? तो सबसे पहले भीमल देव, रानिंग देव, बुल्लार देव, सिंह देव और लास्ट जो था नेरम। इसके अलावा भेदचंद्र, शालिवाहन को इतना नहीं पढ़ना है, बस समझना है दिल्ली सल्तनत और शर्कियों के बीच में लड़ाई चालू हो गई थी। तो शर्कियों का साथ पहले कौन दे रहे थे? बघेल दे रहे थे। उसके बाद किसका देने लगे? दिल्ली सल्तनत का, फिर देने लगे मुगलों का। तो ऐसी कई लड़ाइयां होती चली गई। तो ये चीज आप याद रखेंगे, गहोरा का नाम बहुत अच्छे से याद रखेंगे। अभी आज के लेक्चर तक बघेलों की राजधानी केवल गहोरा तक ही है। वीर सिंह देव के समय भी गहोरा, वीर भानु के समय भी गहोरा। अभी हमें बांधवगढ़ भी जाना है और बांधवगढ़ से रीवा भी जाना है। तो अभी दो राजधानियां बदलने वाली हैं, किसकी? बघेलों की, लेकिन वो बदल पाएगी अगली क्लास में। तो होप ये चीज आपको क्लियर हुई होगी। और कोई डाउट है अभी यहां तक का तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं। मैंने आपको बता दिया, इसका मैं सेकेंड पार्ट भी लूंगा जिसमें मैं आगे की चीज जो है आपसे डिस्कस करूंगा। तो अभी लग रहा है कोई डाउट तो बिल्कुल पूछिए, जो भी हो। जैसा मैंने आपको बता दिया, इसके बाद हमें वीर सिंह देव के बारे में पढ़ना है, वीर सिंह देव के बाद वीर भानु पढ़ना है, रामचंद्र बघेल पढ़ना है, विक्रमाजीत, तानसेन की भी कहानी बताऊंगा, तानसेन भी आएंगे, विक्रमाजीत सेन या विक्रमादित्य, फिर अमर सिंह, अमर सिंह के बाद जो है आपके अनूप सिंह, अवधूत सिंह, अजीत सिंह, रघुराज सिंह, मार्तंड सिंह। इसके अलावा जो है आपका ये विंध्य प्रदेश की कहानी जो है इसको भी हम समझेंगे। तो ये सब जो चीजें हैं नेक्स्ट लेक्चर में मैं बताऊंगा आपको। आज जो है यहीं तक हम बात करते हैं। आज के जो लेक्चर में हमने डिस्कस किया, आपके जो भी डाउट्स हैं आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, जब तक मैं एक छोटा सा क्विक रिवीजन करवा दे रहा हूं आप लोगों का, जिसमें हमने कहानी कहां से शुरू करी थी। तो हमारी कहानी शुरू हुई थी यहां से कि भाई तीन तरह की चीज होती है किसी भी साम्राज्य में, पहले स्थापना, फिर उसका विस्तार और तीसरा उसका जो है विघटन। इसमें हमने गुर्जर प्रतिहारों के सामंत की बात करी, इन्हीं के सामंत कौन? तो सोलंकी हुए। सोलंकियों में कुमारपाल, कुमारपाल ने अनहिलवाड़ा के क्षेत्र में थे और अर्णोराज को अपनी थोड़ी सी जमीन दे दी थी जिसका नाम व्याघ्रबाड़ी या व्याघ्रपल्ली पड़ा, और वहीं से जो है अर्णोराज के बेटे लावण्य प्रसाद का नाम व्याघ्रदेव पड़ गया, जिनको बघेलों का आदि पुरुष कहा जाता है। और व्याघ्रदेव के ही बेटे कर्णदेव, जिनका विवाह किससे हुआ? कलचुरियों से, और बांधवगढ़ दहेज में मिल गया।
मंडे को ही आएगा ये, संडे को लेक्चर्स अपलोड नहीं होते हैं, मंडे को आपको इसका सेकंड पार्ट मिल जाएगा, डोंट वरी। आप आज के लेक्चर्स के भी सारी चीजें बार बार देख लीजिएगा, नोट्स जो है बना लीजिएगा तो आपके लिए बहुत अच्छी चीज है। तो व्याघ्रदेव के बाद कर्णदेव, जिनको बांधवगढ़ किससे मिल गया, कलचुरियों से मिल गया। इसके बाद जो है दूसरी थ्योरी मैंने आपको बताई कि व्याघ्रदेव अपने दो पोतों के साथ, बीसलदेव भीमलदेव के साथ तीर्थ यात्रा पे निकले। प्रयागराज के बाद कहाँ गए तो चित्रकूट के पास जो रुके मारफा के किले में, वहां पे भर राजा ने इनसे मदद मांगी लोधियों को हराने के लिए। तिवारी को अपनी ओर जोड़ा, तिवारी ने आधा राज्य नहीं लिया। बघेलखंड स्टेट कैसे अराइज हुआ? बिल्कुल बघेलखंड देखो स्टेट कैसे अराइज हुआ इसके बारे में भी हम देखेंगे ना। इन्होंने कैसे सब्सिडरी अलायंस करी, जय सिंह हुआ करते थे जिन्होंने क्या किया तो आपका ब्रिटिशर्स के साथ सब्सिडरी अलायंस सहायक संधि कर ली थी, तो ये ब्रिटिशों के अधीन हो गए। और जब जब ब्रिटिश भारत छोड़कर जा रहे थे तो पहले इनको पार्ट सी जो विंध्य प्रदेश बना था उसी के अंदर बनाए गए थे, जिसके जो आपने सीएम भी सुने होंगे कि अवधेश प्रताप सिंह को बनाया गया था और मार्तंड सिंह जुदेव को यहाँ का राज प्रमुख बनाया गया था। वो भी चीज हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो यहां पर जो है हमने देख लिया कि दीवान तिवारी को अधरजिया या सिंह कहा जाता है। <clears throat> बिल्कुल सारी चीजें हम लोग करवा देंगे। इसके बाद जो है हमने यहीं की बात करी कि कालिंजर के पास मारफी के किले में रुके थे, चित्रकूट के पास गहोरा लड़ाई लड़ी और बीसल देव चले गए गुजरात, वहां पे शासक बन गए। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के बाद इसका पतन हो गया और यहां पर जो शाखा शुरू हुई वो भीमल देव, रानिंग देव, बुल्लार देव, सिंह देव और वीरम देव। इन्होंने जल समाधि ली, ये महाराजाधिराज, इन्होंने भर से आजादी दिलाई। ये संस्थापक मध्य प्रदेश के अंदर बघेलों के, जिनकी राजधानी गहोरा थी। वीरम देव को निरम से कंपेयर किया जाता है और आपका प्रयागराज से अमरकंटक तक का क्षेत्र हुआ करता था। भीमल देव के बारे में पढ़ लिया, रानिंग देव, बुल्लार देव, सिंह देव और आपका वीरम देव के बारे में देख लिया। इसके अलावा जो है आपका ये दिल्ली सल्तनत के अधीन थे और यहां पर हमारी बात चालू हुई थी वीर सिंह देव बघेल की। तो अगले लेक्चर में हम यहीं से स्टार्ट करेंगे, जिसमें वीर सिंह देव के बारे में और ये बैटल ऑफ खानवा जो हुआ था इसमें क्या घटनाएं हुई और किस तरीके से ये इस तरफ आए उसकी बात की गई थी। तिवारी को जहर नहीं देना चाहिए था लोधी को, अब दे दिया, उसको क्या किया जा सकता है, अब तो हो गया है, आपको पढ़ना ही पड़ेगा और बताना ही पड़ेगा। तो होप ये चीज आपको अच्छी लगी होगी और समझने आ रहा होगा। अगर कोई भी और तरह की दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में और भी लिख दीजिएगा। Thank you very much for watching this, have a great day.